हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? और आज मैं आपके लिए लाई हूँ आलू गोभी मटर की सब्ज़ी। तो चलिए कैसे बनाते हैं आज वो दिखाती हूँ। चलिए स्टार्ट करते हैं। अभी मेरा पैन गरम हो गया है, मैं उसमें दो टीस्पून मस्टर्ड ऑयल डाल दिया है। अब वो ऑयल गरम हो गया है। अब मैं आलू को ऐसे छोटे छोटे दो आलू लिया है, आलू को ऐसे टुकड़ों में काट के फिर उसको मैं गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करूँगी। देखिए अब ये थोड़ा थोड़ा ब्राउन हो गया है, तो इसको और थोड़ा ब्राउन करेंगे। देखिए अब ये हो गया, अब इसको हम निकाल देंगे। अब हम कॉलीफ्लावर को भी ऐसे ही टुकड़ों में काट को उसको भी हम फ्राई करेंगे। देखिए अब ये गोभी भी ऐसे थोड़ा लाइट ब्राउन होने तक हमने फ्राई कर लिया है। अब इसको भी हम निकाल देंगे एक प्लेट में। अब हम फिर से दो टेबलस्पून ऑयल गरम करेंगे। यहाँ पर मैंने सरसों का तेल लिया है। अब इसमें जीरा तड़काएंगे हाफ टी स्पून। अब मैंने एक बड़ा प्याज लिया है, उसको भी फ्राई करेंगे अभी। देखिए अब ये फ्राई हो गया है। अब हम उसमें एक तेज पत्ता भी डाल देंगे। देखिए अब थोड़ा गोल्डन हो गया है। अब हम इसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट भी एक चम्मच डालेंगे और इसको अच्छे से भून लेंगे जब तक कि उसका कच्चापन ना निकल जाए, तब तक भूनेंगे अच्छे से।
तो मसाला अभी फ्राई हो गया है, हम एक बड़ा टमाटर काट लेंगे, उसको भी डाल देंगे इसमें और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे, फ्राई करेंगे अच्छे से जब तक कि टमाटर गल ना जाए। और मैंने यहाँ पर थोड़ा सा सॉल्ट डाला है टमाटो सॉफ्ट करने के लिए। और मैंने सॉल्ट को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब टमाटो को थोड़े से अच्छे से भुनेंगे, इसको कवर करके हम थोड़ा टाइम भुनेंगे। अब देखिए टमाटो सॉफ्ट हो गया है और तेल भी थोड़ा थोड़ा छोड़ने लगा है साइड साइड से। तो अब इसमें हम सूखी मसाला डालेंगे, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच लाल मिर्ची पाउडर। अब हम एक चम्मच धनिया पाउडर भी डालेंगे। अब इसको अच्छे से मिक्स करके भुनेंगे मसाले को। देखिए अब मसाला भुन गया है। देखिए साइड साइड से अब तेल छोड़ने लगा है, तो इसका मतलब मसाला भुन गया है। और मैंने यहाँ पर एक कटोरी मटर लिया है, जो हरा मटर होता है उसको डाल लिया है। अगर आपके पास हरा मटर फ्रेश ना हो तो आप फ्रोज़न वाला भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसको थोड़ा सा अच्छे से मिक्स करेंगे, फ्राई करेंगे इसको। अब इसमें हम फ्राइड गोभी और आलू भी डाल देंगे। अब इसको भी अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे मसाले के साथ। अब हम स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। ध्यान रखिएगा, पहले भी हमने थोड़ा सा नमक डाला है तो उस हिसाब से थोड़ा सा आपके टेस्ट के हिसाब से नमक डालना है यहाँ पर। अब हम इसको ढक देंगे और सिम में पकाएंगे जब तक कि गोभी और आलू सॉफ्ट ना हो जाए। ढक्कन खोल के हम बीच बीच में इसको हिलाएंगे। अगर नीचे मसाला चिपक जाता हो तो थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हैं। और फिर इसको हम अच्छे से चलाएंगे। इसको धीरे धीरे पानी ऐड करते हुए हम स्लो आंच में इसको पकाएंगे। अब हम पानी डाल देंगे, जैसे आपको ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से पानी डाल देना आप।
अब हम गैस के फ्लेम को बढ़ा देंगे और ढक्कन लगा के इसको पकाएँगे अच्छे से। अब ढक्कन खोल के हम इसमें धनिया पत्ता भी डाल देंगे। तो दोस्तों, अभी आलू मटर गोभी तैयार हो गया है। आप लोग ज़रूर इसको रोटी, चावल पराठे के साथ ट्राई करना। और मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कर देना मेरी वीडियो को। और मेरे चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। और सब्सक्राइब किया हुआ है तो बेल बटन भी ज़रूर दबा देना ताकि आपको मेरे जो वीडियो नए नए वीडियो आए तो उसका नोटिफिकेशन जल्दी आपको मिल जाए। तो कैसा लगा वीडियो ज़रूर कमेंट करना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much. Bye bye.